हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और आपकी स्टडी बिल्कुल अच्छी चल रही होगी। तो आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे RRB ALP और टेक्नीशियन के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि फीटर, टर्नर, वेल्डर, मशीनिस्ट के रहने वाले हैं। और ये सेट नंबर 77 रहने वाला है और इसके पहले मैंने 76 सेट दे रखा है। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो जाकर देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में इसका वीडियो आपको मिल जाएगा। और ये जितने भी सारे क्वेश्चंस हैं, ये सभी क्वेश्चंस ये जो sk_jha जो सर हैं इन्हीं के बुक से लिया गया है। ओके फ्रेंड्स, अब फ्रेंड्स अगर आपको फ्री pdf चाहिए इस वीडियो का या फिर किसी भी वीडियो का, तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स अगर आपकी तैयारी पक्की होगी तो आपकी सिलेक्शन भी पक्की होगी। तो आइए अब स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, बॉक्साइट अयस्क बनाने के लिए किसके प्रयोग किए जाते हैं, यानी कि किसका प्रयोग किया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि एल्युमिनियम का प्रयोग किया जाता है। और ये जो प्रश्न जो है वो 2017 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से भी प्रश्न बनते हैं। तो बॉक्साइट अयस्क यानी कि ओर बनाने के लिए एल्युमिनियम का प्रयोग किया जाता है। अगला है एल्युमिनियम के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो यह एक हल्के रंग व मुलायम धातु होती है। अगला है इसका मुख्य अयस्क यानी कि ओर बॉक्साइट होता है। अगला है इससे एल्युमिनियम ऑक्साइड को अलग करते हैं जिसे एल्युमिनियम कहते हैं। अगला question, question number second, wrought iron निम्नलिखित में से किसका यांत्रिक मिश्रण बना होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि शुद्ध आयरन और सिलिकेट स्लैग का। और ये जो प्रश्न जो है वो 2017 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को भी डिस्कस कर लेते हैं। तो रॉट आयरन शुद्ध आयरन और सिलिकेट स्लैग का यांत्रिक मिश्रण होता है। अगला, रॉट आयरन को पुडलिंग फर्नेस में पिग आयरन से तैयार किया जाता है।
अगला है रॉट आयरन की विशिष्ट कंपोजिशन निम्न है। कौन कौन से इन सभी के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो इसमें जो आयरन है वो 96.76 प्रतिशत रहता है। जो कार्बन है वो 0.10 प्रतिशत रहता है। सिलिकॉन जो है वो 0.20 प्रतिशत रहता है। फास्फोरस जो है वो 0.20 प्रतिशत रहता है और 0.01 प्रतिशत मैग्नीज रहता है। 0.03 प्रतिशत सल्फर रहता है। 2.70 प्रतिशत स्लैग होते हैं। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, निम्नलिखित में से क्या एक नॉन फेरस धातु है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि एल्युमिनियम। और ये जो प्रश्न जो है वो 2017 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो एल्युमिनियम एक नॉन फेरस धातु है। अगला है केमिकल कंपोजिशन के आधार पर धातुओं का वर्गीकरण दो बेसिक ग्रुपों में किया जा सकता है। अगला है नॉन फेरस के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो वे धातुएँ जिनमें लोहा बहुत कम या नहीं होता है वह नॉन फेरस धातु होती है। अगला है फेरस, यानी कि फेरस धातु के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो वे धातुएँ जिनमें लोहा प्रधान तत्व होता है वह फेरस धातु होती है। यानी कि आप ऐसे भी देख सकते हैं कि जिसमें लोहा ना रहे वो नॉन फेरस और जिसमें लोहा रहे वो फेरस मेटल। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्थ, निम्न में से किस कारण से ड्रिलिंग करते समय सादे पानी को स्नेहक के रूप में प्रयोग नहीं किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि जॉब पर जंग लगने के कारण खराब हो जाती है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को वो डिस्कस कर लेते हैं। तो जॉब पर जंग लगने के कारण ड्रिलिंग करते समय सादे पानी को स्नेहक के रूप में प्रयोग नहीं किया जाता है। अगला है साधारण ड्रिल तीन प्रकार के होते हैं, तीनों के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो पहला होता है फ्लैट ड्रिल, दूसरा होता है स्ट्रेट फ्लूटेड ड्रिल होता है, तीसरा होता है ट्विस्ट ड्रिल होता है। और ये तीनों के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो पहले फ्लैट ड्रिल के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो यह हार्ड एवं टेम्पर किया होता है। दूसरा होता है स्ट्रेट फ्लूटेड ड्रिल के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो इसका कटिंग जो एंगल होता है वो धातु के अनुसार रखा जाता है। तीसरा क्या है तो ट्विस्ट ड्रिल, तो इससे ड्रिल अधिक स्पीड पर चलाया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है question number five, cast iron में कार्बन कितने प्रतिशत होता है?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि 1.8 से 4.2 प्रतिशत तक होता है। और ये जो प्रश्न जो है वो 2017 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ से भी प्रश्न पूछे जाते हैं। तो कास्ट आयरन में कार्बन प्रतिशत 1.8 से 4.2 प्रतिशत होता है। अगला है कास्ट आयरन के बारे में डिस्कस कर लेते हैं कुछ पॉइंट्स को। तो कास्ट आयरन को बनाने और निश्चित आकारों में मोल्ड करने के लिए पिग आयरन को क्यूपोला फर्नेस में फिर पिघलाया जाता है। अगला है कास्ट आयरन में लगभग दो से तीन दशमलव सात पाँच प्रतिशत कार्बन, थोड़ी प्रतिशत मात्रा में सिलिकॉन, सल्फर, फास्फोरस और मैग्नीज होते हैं। अगला कास्ट आयरन में कार्बन के दो रूप होते हैं, कौन कौन सा होता है? तो पहला है कंपाउंड सीमेंटाइट की तरह, अर्थात केमिकल कॉम्बिनेशन की अवस्था में। दूसरा है फ्री कार्बन की तरह, अर्थात मैकेनिकल मिश्रण की अवस्था में। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, लेड पाइप की सोल्डरिंग को निम्न में से क्या कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि वाइपिंग कहा जाता है। और ये जो प्रश्न जो है वो 2017 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से भी प्रश्न बनते हैं। तो लेड पाइप की सोल्डरिंग को वाइपिंग कहा जाता है। अगला है सीसा यानी कि लेड, इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो सीसा नीलापन लिए हुए भूरे रंग की धातु होती है। अगला है इसमें मृदुता, नम्यता, तन्यता, संक्षारण रोधकता गुण पाए जाते हैं। अगला है इनको सोल्डरन एवं वेल्डन कार्य हेतु प्रयुक्त किया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, किसी सामग्री की तारों में ढाले जाने को क्षमता के लिए किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि तन्यता, यानी कि लचीलापन। और ये जो प्रश्न जो है वो 2017 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को भी डिस्कस कर लेते हैं। तो तारों में ढाले जाने की क्षमता के लिए तन्यता यानी कि लचीलापन शब्द का प्रयोग किया जाता है। अगला है डक्टिलिटी, तो यह धातु की वह योग्यता है जिससे उसे बिना टूटे तारों के रूप में बनाया जा सकता है।
अगला है कठोरता यानी कि हार्डनेस। तो यह धातु की वह योग्यता है जिससे वह स्क्रैचिंग या खुरचन को रोकती है। अगला है भंगुरता यानी कि ब्रिटलनेस के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो थोड़ी सी या बिना डिफॉर्मेशन के ब्रिटल धातु टूट सकती है या क्रे या क्रैक हो सकती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, निम्न क्रांतिक तापमान के संबंध में उपक्रांतिक ऑपरेशन कैसे स्थानांतरित होते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि निम्न क्रांतिक तापमान के नीचे। और ये जो प्रश्न जो है वो 2017 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो निम्न क्रांतिक तापमान के संबंध में उपक्रांतिक ऑपरेशन निम्न क्रांतिक तापमान के नीचे यानी कि below the lower critical temperature में स्थानांतरित होते हैं। अगला है क्रांतिक तापमान यानी कि क्रिटिकल टेम्परेचर के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो वह तापमान जिस पर किसी पदार्थ का फेज परिवर्तन होता है। अगला है लोअर क्रिटिकल टेम्परेचर, इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं, यानी कि निम्न क्रांतिक तापमान के बारे में। तो सभी स्टील का निचला क्रांतिक तापमान समान यानी कि 723 डिग्री सेंटीग्रेड है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, भी ब्लॉक किस सामग्री के बने होते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि कास्ट आयरन के बने होते हैं। कौन? तो बी ब्लॉक। और ये जो प्रश्न जो है वो 2017 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो भी ब्लॉक कास्ट आयरन के बनाए जाते हैं। अगला है भी ब्लॉक मुख्यतः हार्ड की हुई स्टील या कास्ट आयरन से बनाए जाते हैं, जो कि कई साइजों में पाया जाता है। अगला है भी ब्लॉक का प्रयोग अधिकतर लेइंग आउट या गोल कार्य पर ड्रिलिंग करने के लिए किया जाता है। अगला है भी ब्लॉक दो जोड़ों में पाया जाता है। अगला है भी ब्लॉक 90 डिग्री के कोण में बना होता है। अगला है भी ब्लॉक दो ग्रेड में पाए जाते हैं, कौन कौन सा है? तो ग्रेड ए और ग्रेड बी में। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, लेड का गलनांक बिंदु क्या है?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि 327 डिग्री सेंटीग्रेड। और ये जो प्रश्न जो है वो 2017 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो लेड का गलनांक जो बिंदु है वो 327 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। अगला है लेड, तो यह सॉफ्ट मेलिएबल भारी धातु है जिसका गलनांक 327 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। अगला है यह कोरोजन रेजिस्टेंस होती है। अगला है इसका प्रयोग बैबिट और सोल्डर जैसे एलायस बनाने के लिए भी किया जाता है। अगला है टिन का गलनांक लगभग 232 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। अगला है जिंक का गलनांक लगभग 420 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। अगला है तांबा का गलनांक लगभग 1085 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। अगला है एल्युमिनियम का गलनांक लगभग 660 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। और ये चारों जो पॉइंट है ये तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इसे अच्छे से याद कर लें। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 11, स्टील की कार्बन प्रतिशतता का प्रभाव निम्नलिखित में से किस पर नहीं पड़ता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि लोअर क्रिटिकल पॉइंट पर नहीं पड़ता है। और ये जो प्रश्न जो है वो 2014 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो लोअर क्रिटिकल पॉइंट पर स्टील की कार्बन प्रतिशतता का प्रभाव नहीं पड़ता है। अगला है जिस बिंदु पर कार्बन आयरन में पूरी तरह घुल जाती है उस तापमान को, उस तापमान के बिंदु को क्या कहते हैं? तो अपर क्रिटिकल पॉइंट कहते हैं। अगला है यह तापमान लगभग 800 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। अगला है इस्पात में कार्बन की प्रतिशत मात्रा पर निर्भर होकर यह घटता व बढ़ता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12, निम्नलिखित में से किस उद्देश्य के लिए धातुओं का ऊष्मा उपचार किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि कुछ निश्चित गुण उत्पन्न करने के लिए। और ये जो प्रश्न जो है वो 2016 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को भी डिस्कस कर लेते हैं। तो कुछ निश्चित गुण उत्पन्न करने के लिए धातु का ऊष्मा उपचार किया जाता है। अगला है हीट ट्रीटमेंट एक प्रोसेस है जिसमें धातुओं को ठोस अवस्था में ही गर्म या ठंडा करके अंदर वांछित गुणों का विकास किया जाता है। अगला है धातुओं में ग्रेन साइज में सुधार करने के लिए ऊष्मा उपचार किया जाता है।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, स्टील की इंटरनल स्ट्रक्चर को पुनः सुधारने के लिए किस विधि का प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि नॉर्मलाइजिंग किया जाता है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो स्टील के इंटरनल स्ट्रक्चर पुनः सुधारने के लिए नॉर्मलाइजिंग की जाती है। अगला है, इस क्रिया में स्टील को क्रांतिक तापमान से 40 डिग्री सेंटीग्रेड से 50 डिग्री सेंटीग्रेड के अधिक तापमान पर गर्म किया जाता है। अगला है, नॉर्मल नॉर्मलाइजिंग प्रोसेस में स्टील को गर्म करके कमरे के तापमान पर स्थिर हवा में ठंडा किया जाता है। अगला है, इसका उद्देश्य स्टील में उत्पन्न प्रतिबल को दूर करना है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्न में से किस कारण से ऊष्मा उपचार करने में स्टील का पार्ट क्रैक हो जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि इसे बहुत तेज़ी से ब्राइन में ठंडा करने के कारण। और ये जो प्रश्न जो है वो 2018 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो बहुत तेज़ी से ब्राइन में ठंडा करने के कारण से ऊष्मा उपचार करने में स्टील का पार्ट जो है वो क्रैक हो जाता है। अगला है, धातु की कठोरता या सामर्थ्य बढ़ाने के उद्देश्य से ऊष्मा उपचार किया जाता है। अगला है, धातु में ग्रेन साइज सुधार करने के उद्देश्य से ऊष्मा उपचार किया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, निम्न में से किस स्टील को केस हार्डनिंग किया जा सकता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि लो कार्बन स्टील। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से प्रश्न बनते हैं। तो लो कार्बन स्टील को केस हार्डनिंग किया जाता है। अगला, केस हार्डनिंग में टफ कोर तथा डक्टाइल स्क्रीन बनाती है। अगला, इसके द्वारा कंपोनेंट का ऊपरी सतह को घिसाव अवरोधी बनाई जाती है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा? अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि कोई भी नोटिफिकेशन उसका मैसेज आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और फ्रेंड्स अगर आपको फ्री pdf चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं।
और अभी तक आप लोगों ने खजाने वाले वीडियो को नहीं देखा तो जाकर देख ले, क्योंकि पाँच से छः नंबर तो पक्के, यानी कम से कम पाँच से छः नंबर तो आपके पक्के यहीं से पूछे ही जाएंगे, यानी इससे ज़्यादा भी पूछा जा सकता है। इसीलिए इस वाले वीडियो को एग्ज़ाम से पहले देखना बिल्कुल भी ना भूलें और ये सभी ट्रेडों के लिए है। Okay friends, thanks for watching.